कैसे हो मेरे प्रिय? तुम एकमात्र इंसान हो जो अपने जीवन को खुद ही प्रेरणा देते हो कि सब ठीक हो जाएगा। तुम दूसरों का आदर करते हो, दूसरों से प्रेम करते हो, ताकि बदले में तुम्हें भी प्यार और स्नेह मिले। दूसरों को खुश करने के चक्कर में तुम खुद ही दुखी रहते हो। तुम्हें दूर से दूसरों के दुखों का एहसास हो जाता है, इसलिए तुम सामने वाले के हृदय में जल्दी उतर से जाते हो। तुम्हारी डिमांड बहुत ज़्यादा है क्योंकि तुम किसी भी काम के लिए ना नहीं कहते हो, लेकिन कई बार इससे लोग तुम्हारा गलत फ़ायदा भी उठाते हैं। वो बार बार तुम्हें इमोशनली परेशान करते हैं। मेरे बच्चे, तुम हृदय से बहुत भोले हो। तुम अपनी ईमानदारी और सच्चाई से लोगों का दिल जीत लेते हो, लेकिन जिस हिसाब से तुम्हारा स्वभाव है, जिस हिसाब से तुम मेहनत करते हो, उसके अनुरूप तुम्हें सफलता नहीं मिली है। लेकिन अब तुम्हारा भी समय बदलने का समय आ गया है। अब तुम्हें अंधकार से बाहर निकलने का मार्ग दिखेगा। तुम्हारी जीत इसलिए भी सुनिश्चित करनी ज़रूरी है क्योंकि तुम्हें कई सारे लोगों का जीवन बदलना है। तुम औरों से अलग हो, इसलिए तुम खास यूनिवर्स द्वारा चुने गए हो। तुम्हें जो सफलता मिलने जा रही है वो पहले से ही यूनिवर्स द्वारा योजनाबद्ध तरीके से सुनियोजित की जा चुकी है, जो तुम्हारे व्यक्तिगत जीवन से कई ज़्यादा है। आप पूरी फीलिंग के साथ अपने सपनों के साकार होने का जश्न मनाओ। ऐसा रियल लाइफ में फील करो कि आपके सपने, आपके ड्रीम सच हो गए हैं, ताकि आपकी फीलिंग की वाइब्रेशन यूनिवर्स के साथ कनेक्ट हो सके। आप दुनिया को ये प्रमाण देने वाले हैं कि धैर्य, विश्वास और भगवान के साथ तालमेल बनाने से जीवन में अद्भुत परिणाम मिलते हैं। आपकी सहन शक्ति, आपका विश्वास और आपकी आंतरिक शक्ति ने ही आपको इस क्षण तक पहुंचाया है। हर कदम, हर गलती, हर संदेह और छोटी छोटी जीत तुम्हें इस पल के लिए तैयार कर रहे थे। अब आप अपने एक नए अध्याय में कदम रखने वाले हैं जो आपकी संतुष्टि और उद्देश्य से भरा होगा। और सबसे अच्छी बात तो ये है कि ये तो बस शुरुआत है, आगे आपको और भी बहुत कुछ मिलने वाला है। तुम्हारे विचार नेक हैं और तुम हमेशा दूसरों की मदद के लिए हाथ आगे बढ़ाते हो, जो तुम्हें औरों से यूनिक बनाती है। तुम हमेशा बाबा के निकट आने की कोशिश करते हो, उनसे अपनी बातें शेयर करते हो, इसलिए उन्होंने खास भक्त के रूप में तुम्हें चुना है, क्योंकि तुम उनके संदेश भी पूरा सुनते हो। ये खास पल हर किसी के जीवन में नहीं आता, इसलिए इसे हल्के में मत लेना। हाल ही में तुम्हें जो संकेत मिले हैं उन पर ज़रा गौर करना, क्योंकि हर संदेश में कुछ न कुछ ऐसा ज़रूर छिपा होता है जो तुम्हारी सफलता को नया आयाम दिलाने में सहायता प्रदान करता है। महसूस करना कि बार बार दिखने वाले angel number या किसी गाना का वाक्यांश जो तुम्हारे दिल से गहराई से जुड़ता है, ये संकेत कोई संजोग नहीं है, बल्कि यूनिवर्स का आपसे बात करने का तरीका है। कभी कभी आपको घड़ी पर अचानक 11:11 दिखता है, या फिर आप कोई ऐसी चीज़ देख लेते हैं या सुन लेते हैं जो आपके सवाल का सीधा जवाब होती है। तुम्हारा आध्यात्म की ओर बढ़ना भी एक सबसे बड़ा संकेत है कि तुम सही राह पर चल रहे हो और सफलता तुम्हारे ठीक सामने है। यूनिवर्स अब आपको वो देने की कोशिश कर रहा है जिसकी चाहत आपको लंबे समय से है। कभी कभी तुम्हारी नींद अचानक ब्रह्म मुहूर्त में अपने आप खुल जाती है, क्योंकि एक यूनिवर्सीय शक्ति तुम्हारे चारों ओर घूम रही है जो हमेशा तुम पर नज़र रख रही है। कभी कभी तुम्हारे शरीर का तापमान एकदम से गर्म हो जाता है, जैसे आपके अंदर कोई आग जल रही हो, और फिर अचानक ठंडी लहर दौड़ जाती है। यह कोई साधारण संकेत नहीं है, बल्कि आपके शरीर की ऊर्जा ब्रह्मांडीय ऊर्जा के संपर्क में आ रही होती है, और यह सिर्फ उसी व्यक्ति के साथ होता है जिसका आध्यात्मिक सफ़र अच्छा चल रहा होता है। तुम्हारे अंदर कुछ विशिष्ट गुण विद्यमान है, जैसे तुम खुद से पहले दूसरों की खुशी देखते हो और न ही किसी को हीन दृष्टि से देखते हो। तुम्हारे अंदर अद्भुत गुण है, इसी गुण के कारण ही तुम्हें अपार सफलता मिलने वाली है। तुम्हारे दिमाग में हमेशा कुछ न कुछ चलते रहता है। तुम उस समय को भी याद करते हो जब तुम्हारे साथ कुछ बुरा घटित हुआ था, लेकिन यूनिवर्स आपको बताना चाहता है कि उन पलों को याद करने से कोई फ़ायदा नहीं है, बल्कि अपने आगे के भविष्य को देखो। अब वो दौर चला जाएगा जब तुम दुखी और चिंतित रहते थे। तुम्हारे आने वाले पल बहुत बेहतरीन होने वाले हैं, क्योंकि अब तुम्हारे सपने साकार हो रही हैं। अब आपको कमेंट में 366 लिखना है, क्योंकि यह कोई साधारण नंबर नहीं है। यह यूनिवर्स द्वारा चुना गया नंबर है और आप भी यूनिवर्स द्वारा चुने गए हो। इसलिए जब आप 366 लिखेंगे तो यूनिवर्स आपकी बात को जल्दी सुनेगा और आपके सपनों को अपनी ओर खींचेगा। आप कमेंट में 366 के साथ टाइम भी डाल सकते हैं, जो बहुत अच्छा माना जाता है। अब इस संदेश रूपी आशीर्वाद को स्वीकार करो और आने वाले पलों का जश्न मनाओ।